दिल्ली में चल रहे किसान अंदोलन को तीन महिने होने जा रहे हैं लेकिन अभी तक सरकार और किसानों के बीच मसले का हल नहीं निकल सका है जिसकी बज़े से के इन सरकार किसी बिल को लागू करने पर अड़ी है तो वहीं किसान भी किसी बिल को काला कानून बता कर बिल बाप से संकेतिक तौर पर उन्होंने भी राष्टपती को संबोधी देख गया 500 उपा जिसमें उन्होंने मांग की कि इसके साथ ही अगर किसान बिल पर सरकार बैक फूट पर नहीं आती है तो इससे बड़े भी आंदोलन यूपी के बरेली में भी देखे जा सकते हैं देखी जैसा के हमारे जो देश के किसान दिल्ली के बॉर्डरों पर पिछले करीब 80 दिन से जादा हो गए और इतनी परशानियों की बीच हम किसान भाईयों की लड़ाई लड़ रहे हैं क्योंकि नियुन्तम मूल जो रेट हैं MSP की मांग कर रहा हैं जिसे कानूनी रूप दिया जाए और अगर कोई इससे कम मूल पर खरीदे तो सरकार उसके बुरुद प्रली से बली कारवाई करें दूसरा यह था कि जो जमाखोरी वाली बात है कि सरकार जो है खास तरीके से आज प्राविट सेक्टर पर जो जमाखोरों उध्योग पतियों के लिए बड़े बड़े गुदाम जो बना रहे हैं वो सीजन के टाइम कम धामों पे सामान खरीजें किसानों का और जब मूल बढ़ जाएंगे उस बड़े वो अपना गुदाम का माल निकालेंगे तो किसान की कमर तूड जाएगी एक तो टीजल और पिट्रॉल से वैसी कमर तूड चूड चुकी है जो उत्तर प्रेज़ में रेट रेटेव 31 रुपे होना चाहिए लेकिन आज हमें यहां असी रुपे में यहां पे त्यल मिल ला है बाकि सब राज सरकार और हमारी केंसर कार की जेम में पैसा जा रहा है पड़े अफसोस की बात है योगी जी और मोदी जी कम से कम शरम करके और बड़ा दिल दिखा कि यहां के ट्रेक्स माप परिए जिससे के आम जंता को रहाद मिले किसान अपनी जुताई बुवाई हर चीजों में इसमाल ट्रेक्टर का करता है और ट्रेक्टर डिविजल बगएर नहीं चलता है एक तो बो मार है दूसरे अन्डे के सही दाम नहीं मिलने है तीसरा गन्या किसानों की भी पेमेंट जल्स चलत करें जाएं और आज हम रे लोग ने जा रहे थे पूरी तयारी हमारे हर गाउं से हमारे किसानवाई आये थे लेकिन पूरी पुलिस प्रिशाशन ने और यहां के प्रिशाशन और पुलिस से मिलके हम लोगों को पूरी जवरत सी तरीके स रोगा है लेकिन हम लोग रोगने वाले नहीं हैं यह अंदोलन जब तक दिन काले कारून खतम नहीं जाते हैं हम लोग अपना अंचन आगे भविश में अंदोलन शांती पूरबक जारी रखेंगे